class 10th के सभी विद्यार्थी ध्यान दें, जो आपका गणित का त्रैमासिक पेपर होने वाला है उसका एक से लगाकर तेईस तक के सारे क्वेश्चनों को आज के इस वीडियो में एक ही वीडियो में हम कवर करेंगे। तो सबसे पहले प्रश्न में सही विकल्प आपको दिए गए हैं, छह नंबर के ये हैं, ठीक है। छियानवे और 404 का एचसीएफ होगा। देखिए एचसीएफ का मतलब तो आप जानते ही होंगे, एचसीएफ इस तरह से छियानवे को लगा लेना है और 404 को लगा लेना है। जो इनके गुणनखंड निकलेंगे उनमें से कॉमन लेना है और कौन सा लेना है जो कम रहे, तो इस तरह इसका ऑप्शन जो बचेगा वहां पर चार इसका राइट ऑप्शन रहेगा। एक द्विघात बहुपद है A x square B x plus C, इसके शून्यकों का योगफल होता है माइनस का बी बटा ए, यानी कि गा नंबर इसका एकदम राइट ऑप्शन रहेगा, ठीक है। चलिए इसके बाद अगला है बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस तीन के शून्यक होंगे। तो देखिए एक्स स्क्वायर माइनस तीन शून्य का मतलब है जीरो लगाना है, तो बराबर के उधर जैसे हम लेके जाएंगे तीन आएगा और ये इधर की स्क्वायर हटाएंगे तो इधर अंडर रूट लगाना पड़ेगा, तो जैसे ही लगा तो ये बाहर किस रूप में निकलेगा, प्लस माइनस अंडर रूट के रूप में, ठीक है। ये निकल नहीं पाया, ठीक है। तो ये आपका क्या आंसर आया है, under root plus minus three, तो ये का नंबर इसका ऑप्शन राइट रहेगा। चलिए एक्स माइनस दो वाई बराबर जीरो और तीन एक्स प्लस चार वाई माइनस बीस बराबर जीरो, तो रेखाएं कैसी है, प्रतिच्छेदी है कि संपाती है कि समांतर। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा हमें, देखिए इनके मान रखना पड़ेगा। ए वन बटा A two equal B one बटा B two equal C one बटा सी टू। अब जैसे मान आपने रखे तो यहां पर देखिए इसका मान है वन, इसका मान तीन, माइनस दो बटे में जाएगा चार, और यहाँ पर है जीरो और बटे में माइनस का बीस। तो देखिए यहाँ पर यह स्थिति यह है कि ए वन बटा A two is not equal to B one बटा बी टू, और ऐसी कंडीशन में जो रेखाएं होती है वो प्रतिच्छेदी होती है, यानी प्रतिच्छेद करती है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा आपका का। चलिए यदि द्विघात समीकरण A x square plus B x plus C के शून्यक अल्फा और बीटा है तो अल्फा प्लस बीटा का मान कितना होगा, तो देखिए अल्फा प्लस बीटा का मान होगा माइनस का बी बटा ए। चलिए इसके बाद अंतिम जो छठा आपसे सही विकल्प पूछा है वो देखते हैं।
समांतर श्रेणी समांतर श्रेणी बारह, सात, दो, माइनस तीन का सार्व अंतर निकालना है, ठीक है। तो सार्व अंतर निकालने का तरीका ये है कि देखिए ये लिखा है आपके सामने बारह, सात, दो और माइनस का तीन। तो देखिए सार्वंतर निकालने का तरीका ये है कि A two minus A one, यानी कि ये भी ए है, ये भी ए है, ये भी A, A one, A two, A three, A four. तो ए टू में से ए वन घटाएगा तो कितना जाएगा सात माइनस बारह, तो आंसर कितना आया माइनस का पाँच, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन कौन सा है माइनस पाँच खा। चलिए अब देखते हैं रिक्त स्थानों को। दो बहुपदों का योग, दो बहुपदों का योग कितना होता है? तो देखिए दो बहुपदों का योग, यदि हम दो बहुपदों को जोड़ते हैं, जैसे x square plus three x, ये एक बहुपद हो गया, इसी में दूसरा बहुपद जोड़ रहे हैं हम two x square plus seven x plus three. तो आप जानते हैं एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर के साथ जुड़ेगा तो कितना आया three x square plus x x के साथ तो टेन एक्स प्लस थ्री। फिर भी क्या बना ये एक बहुपद ही बना। तो यहाँ पर रिक्त स्थान को हम लिखेंगे एक बहुपद। चलिए दूसरा क्या बोल रहा है, किसी वर्ग द्विघात समीकरण के अधिकतम मूल कितने होते हैं? तो देखिए मूल ज्ञात करने का हमने देखा है कि x प्लस थ्री, याद करिए आप चार पार्ट अपने पढ़ाओ तो इस तरह से कंडीशन आती है, और x माइनस टू, और अंत में जो आंसर निकल कर आते हैं दो उत्तर निकल कर आते हैं। तो केवल कितने मूल होते हैं उसके? दो मूल होते हैं। चार पार्ट का है ये, ठीक है। समांतर श्रेणी तीन बटा दो, एक बटा दो, माइनस एक बटा दो, तीन बटा दो में सार्वंतर ज्ञात कीजिए। तो अभी मैंने बताया था A two minus A one, A two कौन है दूसरे नंबर वाला, एक बटा दो माइनस तीन बटा दो, सबको याद है। आगे देखिए दो वन माइनस थ्री क्या उत्तर आया, माइनस का दो बटा दो, यानी कितना उत्तर आया माइनस का एक। तो यहाँ पर कितना आंसर रहेगा इसका तीसरे का, माइनस का एक। चलिए सभी वृत्त जो होते हैं, सभी वृत्त, सभी वृत्त होते हैं समरूप, समान इनका रूप होता है। चलिए पांचवा देखते हैं, किसी बिंदु की y अक्ष से दूरी क्या कहलाती है? तो देखिए y अक्ष से जो दूरी कहलाएगी वो कहलाएगी भुज, भुज, और x रहती है वो रहती कोटि, इसे हम x निर्देशांक भी कहते हैं। दूसरा नाम है इसका x निर्देशांक, कोई भी एक नाम आपको लिख देना है, ठीक है। चलिए अगला क्या है, तीन संरेखी बिंदुओं से बने त्रिभुज का क्षेत्रफल हमेशा शून्य होता है। जब हम त्रिभुज का क्षेत्रफल का आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा, ये भी अध्याय सात का है, तो इसका आंसर कितना आता बराबर को उधर ज़ीरो रहता है, ठीक है? तो ये इसका शून्य होगा। चलिए जोड़ी को देखते हैं। धन पूर्णांक धन पूर्णांक, देखिए सारे जो धन पूर्णांक है यानी कि पूर्णांक किसे कहते हैं? देखिए एक से स्टार्ट करेंगे तो प्राकृत, ज़ीरो ऐड कर दी तो पूर्ण, और ऋण वाले भी मान लगा लिए इसमें तो ये सारे कहलाएँगे पूर्णांक। अब सारे के सारे जो धन है वो एक से स्टार्ट हो रहे हैं, तो कौन सी संख्या बनी वो? प्राकृत। तो ये हो गया पहला का प्राकृत। परिमेय और अपरिमेय संख्या का वास्तविक संख्या है। रेखाएँ यदि संपाती हो तो उसका जो हल होता है वह होगा अनंता अनेक हल, ठीक है, ये तीसरा हो गया है। रेखा यदि प्रतिच्छेदी हो तो उसका हल एक आदित्य होता है। विविक्त कर धनात्मक, यदि धनात्मक विविक्त कर रहेंगे तो मूल हमेशा वास्तविक रहेंगे। और अंतिम है ये A C square plus equal B C square plus B A B square, ये जो है ये है पाइथागोरस प्रमेय। तो ये थी आपकी सही जोड़ी क्वेश्चन नंबर तीन में। क्वेश्चन नंबर जो चार है इसमें सत्य सत्य दिए गए हैं। देखिए प्रत्येक प्राकृत संख्या एक पूर्ण संख्या होती है, तो प्राकृत अभी मैंने बताया था कि जो एक से स्टार्ट होगी, और यदि इसमें ज़ीरो और शामिल कर दे तो पूर्ण। तो बताइए सारी की सारी जो प्राकृत मैंने लिखी थी एक से ये ज़ीरो के अंतर्गत आ गई, ज़ीरो वाली लिस्ट में, तो हाँ आ गई। तो ये भैया ये बात हो गई आपकी सत्य। करनी दो और एक्स सॉरी अंडर रूट में एक्स है प्लस दो है, एक बहुपद है क्या ये? देखिए बहुपद किसे कहते हैं कि बहुपद की जो घात होती है वह हमेशा एक पूर्ण संख्या होती है। पूर्ण का मतलब है कि घात उसकी या तो एक रहेगी, दो रहेगी, तीन रहेगी, पच्चीस, तीस, कितनी भी हो सकती है, लेकिन उसकी घात कभी भी बटे में नहीं होगी। और अंडर रूट का जो मतलब होता है, इसका मतलब है कि ये है एक्स की घात एक बटा दो। तो ये बात हो गई आपकी असत्य। चलिए अगला देखते हैं। यदि समीकरण एक्स प्लस दो वाई में इक्वल पाँच में यदि एक्स का मान एक है, कितना है एक्स का मान एक, तो भैया वाई का जो मान होगा वो दो होगा। तो आप रख लीजिए यहाँ पर एक, हमने यहाँ पर रखा, उधर लेके गए चार हो गया, चार के बटे में दो यानी कि दो उत्तर, यानी कि एकदम राइट बात है। दो चार आठ सोलह एक समांतर श्रेणी है, तो इसमें सार्वंतर आपको चेक करना होगा। चेक किस तरह से किया जाता है, A two minus A one, चार में से दो घटाएँगे तो दो, आठ में से चार घटाएँगे तो चार, सोलह में से आठ घटाएँगे तो आठ, तो मतलब इसमें सार्वंतर समान नहीं है, इसलिए ये भी एक एपी नहीं है। सभी वर्ग समरूप होते हैं, तो ये बात बिल्कुल एकदम आपकी राइट है।
ठीक है, तो ये आपकी क्या हो गई है, सत्य बात हो गई है। और अंतिम जो है वह किसी बिंदु y अक्ष से दूरी उस बिंदु का निर्देशांक कहलाती है, तो नहीं कहलाएगी, वो एक्स निर्देशांक कहलाती है। ठीक है, तो यहाँ बात आपकी हो गई है असत्य। ठीक है या चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर पाँच में आपसे एक वाक्य में उत्तर पूछे गए हैं, उन्हें भी थोड़ा जल्दी जल्दी हम कवर कर लेते हैं। चलिए, चार एवं पाँच का महत्तम समापवर्तक क्या होगा? तो जो चार और पाँच दोनों का महत्तम समापवर्तक होगा वहां होगा एक। तो चलिए इसका तो हो गया एक। अगला देखते हैं, यदि A x square plus B x plus C के शून्य का अल्फा और बीटा है तो अल्फा प्लस बीटा का मान क्या होगा? तो वही उत्तर आएगा वापस रिपीट इसका। पहले का तो आपका देखिए एक हो गया है, दूसरे का क्या है माइनस का बी बटा ए। तीसरे का आंसर देखते हैं, यदि x plus y equal five है और x का मान कितना है एक है, तो y का मान ज्ञात करना। तो देखिए x का एक रख दिया तो बराबर के उधर जाएगा एक, तो कितना उत्तर आ जाएगा आप खुद बता सकते हैं। तो y का जो मान आ जाएगा वो हो जाएगा चार। चलिए अगला देखते हैं, पाँच दस पंद्रह का अगला पद क्या होगा? तो बहुत ही सिंपल है, देखिए बहुत ही सिंपल, देखने में ही लग रहा है कि पाँच दस पंद्रह, तो अगला क्या हो जाएगा बीस। चलिए इसके बाद अगला क्या कह रहा है कि बिंदु एक्स वन और वाई वन एवं एक्स टू वाई टू के मध्य बिंदु निर्देशांक लिखिए, यानी कि दूरी सूत्र का यहाँ पर आपको फॉर्मूला लिखना है। और दूरी सूत्र का जो फॉर्मूला होता है वहां होता है एक्स वन, देखिए पांचवा है ये, प्लस एक्स टू बटे टू और Y one plus Y two बटे टू। ठीक है, तो ये किसका फॉर्मूला होता है दूरी सूत्र का। दो चरों एक्स और वाई वाले रेखिक समीकरण का जो मानक रूप है, तो मानक रूप किसे कहते हैं? दो चर वाला रेखिक समीकरण A x plus B y plus C. तो ये थे आपके एक वाक्य में उत्तर। यहाँ पर लिख भी देता हूँ, स्क्रीनशॉट आप ले ले लीजिएगा। ठीक है, और ये प्रश्न तो आपने कवर कर ली। अब क्वेश्चन नंबर छः से आपके दो दो अंक के क्वेश्चन शुरू हो गए हैं, इनका बढ़िया से स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा और अच्छे से कंप्लीट कर लीजिएगा। ठीक है, इसके बाद यहाँ से देखिए क्वेश्चन नंबर आठ में स्क्रीनशॉट आप जल्दी से लेते चलिए। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर नाइन है। चलिए question number ten, question number ten के बाद में यहाँ से टेन का अथवा, ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर इलेवन, इसके बाद में क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, क्वेश्चन थर्टीन और यहाँ से ये इसका फोर्टीन का आ, पहला लिख लीजिएगा अथवा इस तरफ है। चलिए यहाँ से ये अथवा, और क्वेश्चन नंबर पंद्रह में आपसे थेल्स प्रमेय का कथन पूछा गया है और इसी के अथवा में पाइथागोरस प्रमेय है। सोलहवा सात अध्याय से लिया गया है, अठारहवा भी आपका पांच अध्याय से लिया गया है। इसके बाद में यहाँ से क्वेश्चन नंबर अट्ठारह से आपके तीन अंक के क्वेश्चन आंसर शुरू हो गए हैं। चलिए इसके बाद में यहाँ से ये उन्नीस का अथवा ये भैया, चलिए अंतिम देखते हैं अब बीसवा और इक्कीस, बाईस और तेईस। देखिए तो ये है आपका बीस, ये है इक्कीस, इक्कीस के बाद में ये है बाईस और ये अंतिम आपका तेईस है। ठीक है, तो इस तरह आज मैंने आपको गणित कक्षा दस का त्रैमासिक का पेपर का पूरा संपूर्ण पेपर आपको बताया है। अच्छे से आप कंप्लीट करिएगा और अधिक अंक प्राप्त करिएगा।